Hello friends, good morning, welcome back to Hindi class. दोस्तों, आज हम इकाई नंबर आठ भरत मिलाप भाग दो का अभ्यास करेंगे। दोस्तों, आप लोगों ने भाग एक में इकाई का अभ्यास किया, शब्दार्थ की और मुहावरे की माहिती प्राप्त की। दोस्तों, आज हम अभ्यास के प्रश्नों की चर्चा करेंगे। अभ्यास के प्रश्न नंबर एक से प्रश्न नंबर चार की आज हम इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करेंगे दोस्तों। ओके फ्रेंड्स, तो हम भरत मिलाप भाग दो में अभ्यास की ओर आगे बढ़ते हैं और सभी का ध्यान पाठ्य पुस्तक में होना चाहिए। जो हम प्रश्न की चर्चा करेंगे आपको ध्यानपूर्वक सुनना होगा। ओके दोस्तों, चलिए अभ्यास की शुरुआत करते हैं। विद्यार्थी मित्रों, अब हम अभ्यास के प्रश्नों की चर्चा करेंगे। प्रश्न नंबर एक, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। फ्रेंड्स, यहाँ आपको पांच प्रश्न दिए गए हैं, हम एक एक करके प्रश्नों की चर्चा करेंगे। नंबर एक, भरत को आते हुए देखकर लक्ष्मण को क्या शंका हुई? भरत को आते हुए देखकर लक्ष्मण को शंका क्या हुई दोस्तों? उसे क्या लगा? भरत को आते हुए देखकर लक्ष्मण को यह शंका हुई कि शायद वे लोग हमसे क्या करने आ रहे हैं, युद्ध करने यानी कि लड़ने के लिए आ रहे हैं। नंबर दो, राम को देखकर भरत ने क्या किया? क्या किया भरत ने? हमने इकाई में सीखा ना, राम को देखकर भरत क्या किया? तो भरत राम के चरणों में गिर पड़ा और उनसे क्या मांगने लगा? क्षमा मांगने लगा। वह बार-बार राम से क्षमा मांगते हैं। नंबर तीन, राम अपना वनवास पूरा क्यों करना चाहते हैं? क्योंकि राम अपने माता-पिता की आज्ञा का पालन करने के लिए अपना वनवास करना चाहते हैं। मित्रों, रघुकुल की एक परंपरा थी। रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाई। प्राण चले जाएंगे मगर एक बार दिया हुआ वचन निभाएंगे। तो यहाँ राम भी इसीलिए वनवास पूरा करना चाहते हैं क्योंकि वे अपने माता-पिता की आज्ञा का पालन करना चाहते हैं। नंबर चार, राम ने नगरजनों से क्या कहा? दोस्तों, नगरजनों से क्या कहते हैं राम, बताओ। गुड, राम ने नगरजनों से कहा कि जब तक मैं अपना वनवास पूरा करके न लौटूं तब तक भरत को क्या समझने को कहा? राजा समझने को कहा, और यही मेरा आदेश है। यह राम ने नगरजनों से कहा। नंबर पाँच, भरत की जगह आप होते तो क्या करते? फ्रेंड्स, भरत की जगह आप गए होते तो क्या करते? तो हर एक के विचार अलग अलग होते हैं, हर एक की सोच अलग है। तो कोई कहेगा कि मैं राम को लेकर ही अयोध्या लौटता, तो कोई कहेगा कि किसी भी प्रकार से राम को अयोध्या लौटने के लिए सहमत कर देता, अथवा कोई ऐसा कहेगा कि मैं भी राम के साथ वन में रहकर उनकी सेवा करता। तो विद्यार्थी मित्रों, आप क्या करते, ये उत्तर आपको स्वयं लिखने होंगे। आपको इस प्रश्न में समझ आ गई है ना दोस्तों? तो आपको इस प्रश्नों के उत्तर स्वयं लिखने होंगे। प्रश्न नंबर दो, कोई रैपर यहाँ चिपकाइए और दिए गए रैपर को देखकर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। दोस्तों, आपको यहाँ जगह दिखाई दे रही है, उसमें आपको कोई भी रैपर चिपकाना है, बिस्किट का, वेफर का, मैगी का, जो भी आप खाते हो उसका रैपर आपको यहाँ पे चिपकाना है और रैपर को देखकर आपको यहाँ प्रश्नों के उत्तर देने हैं। प्रश्न एक, यह किसका रैपर है? आपने जो भी रैपर चिपकाया है आपको उसका उत्तर लिखना है। जैसे कि आपने मंच का, डेयरी मिल्क का, मैगी का, वेफर्स का, जो भी रैपर चिपकाया है आपको लिखना है। इस रैपर पर क्या कीमत छपी हुई है, उसकी कीमत क्या है, कितने में आपने ख़रीदा है, तो वो उत्तर आएगा इसमें। इसका पैकिंग कब हुआ है, इसमें मैन्युफैक्चरिंग डेट लिखी होगी, उसका पैकिंग डेट लिखी होगी, वो आपको यहाँ लिखनी है। नंबर चार, इसका उपयोग कब तक कर लेना चाहिए? दोस्तों, इस रैपर के ऊपर आपको एक्सपायरी डेट लिखी होगी अथवा तो उसके ऊपर मंथ लिखा होगा कि best before six months, seven month, eight month, जो भी है वो यहाँ आपको लिखना है कि कितने समय तक आप इसका उपयोग कर सकते हो। नंबर पाँच, इसके अलावा रैपर में और कौन सी उपयोगी बातें छपी है? तो दोस्तों, इसके अलावा रैपर में बारकोड होगा, सौ टका शाकाहारी है वो होगा, हंड्रेड परसेंट वेजिटेरियन, तो वो सभी आपको लिखनी है इसमें माहिती। अभी मैं आपके समक्ष एक रैपर प्रस्तुत करूंगी और उस रैपर पर छिपी माहिती का हम वर्णन करेंगे और इस प्रश्न के उत्तर ढूंढेंगे। दोस्तों, पहला सवाल था कि यह किसका रैपर है, तो यहाँ पे मैगी टू मिनट नूडल्स का रैपर है। आप लोग यह देख सकते हो चित्र में कि यह मैगी का रैपर है। फ्रेंड्स, आपको यहाँ सारी माहिती प्राप्त होगी जिसमें हमें प्रश्नों के उत्तर देने हैं। देखो, सवाल नंबर दो, इस रैपर पर क्या कीमत छपी है, कितनी कीमत आपको दिखाई दे रही है? आर एस लिखा है, यानी कि रुपीज़ ट्वेंटी फोर, यानी कि चौबीस रुपये की कीमत का है। तीसरा सवाल है कि इसका पैकिंग कब हुआ है। दोस्तों, यहाँ पे आपको डेट दिखाई दे रही है, जुलाई जे यू एल यानी कि जुलाई ट्वेंटी यानी कि बीस को ये पैकिंग हुआ है। चौथा सवाल है कि इसका उपयोग कब तक कर लेना चाहिए? तो दोस्तों देखो, आप यहाँ देख सकते हो कि इस रैपर के ऊपर लिखा है best before nine months from manufacture, यानी कि ये जो प्रोडक्ट जुलाई 20 को हुई है मैन्युफैक्चर, वो नौ महीने तक चलेगी, यानी कि जुलाई महीने से लेकर नौ महीने तक ये मैगी का पैकेट मैगी आप लोग इस्तेमाल कर सकते हो, यानी नौ महीने तक ये सुरक्षित खा सकते हो। दोस्तों आगे प्रश्न है कि इसके अलावा रैपर में और कौन सी उपयोगी बातें छपी हुई है? तो दोस्तों आप लोग यहाँ देख सकते हो कि ग्रीन कलर का एक सिंबल दिया है, चिन्ह है, जिसका अर्थ होता है कि यह संपूर्ण तरह से शाकाहारी है। इसमें आप देख सकते हो कि hundred percent vegetarian instant noodles with seasoning, यानी कि ये संपूर्ण तरह से हंड्रेड परसेंट शाकाहारी है। उसके ऊपर लिखा है नेट वेट 140 ग्राम, यानी इसका वजन कम से कम 140 ग्राम है। F S S A I प्रमाणित है, जिसका लाइसेंस नंबर भी आपको दिखाई दे रहा होगा one zero zero one two zero double one zero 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 one six eight, ये लाइसेंस नंबर है। आपको यहाँ बारकोड स्टिकर नंबर भी दिखाई दे रहा होगा कि eight nine zero one zero five eight eight five one three zero four ये बारकोड नंबर है, यानी कि इसके ऊपर हंड्रेड परसेंट वेजिटेरियन है, बारकोड है, वजन जैसी कई ऐसी माहिती छपी हुई है। इसके उपरांत मैगी में कौन-कौन से विटामिन्स आपको मिलेंगे, कैल्शियम मिलेगा, क्या एनर्जी मिलेगी, प्रोटीन कितना है, कार्बोहाइड्रेट कितना है, टोटल शुगर कितनी है, सब कुछ इसमें माहिती आपको मिल जाएगी। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि न्यूट्रिशन लिखा है, न्यूट्रिशन इंफॉर्मेशन है, उसमें energy, protein, carbohydrate, total sugars, total fat, sodium, iron जो भी है, इसमें से हमें जो भी प्राप्त होगा वो आप यहाँ पे डिटेल्स देख सकते हो। यानी कि यहाँ पे सभी माहिती आप लोग देख सकोगे। तो रैपर में आप सब कुछ इस प्रकार देख सकते हो। दोस्तों कोई भी चीज़ वस्तु लेने जाओ तो सबसे पहले उसकी पैकिंग डेट देखनी चाहिए, उसके बाद एक्सपायरी डेट देखनी चाहिए और इस प्रकार आप रैपर को व्यवस्थित ढंग से देखकर खरीदी करके घर ले जा सकते हो और उसमें से जो भी चीज़ें हैं वो खा सकते हो। ओके फ्रेंड्स, आपको यहाँ रैपर के माध्यम से प्रश्न के उत्तर मिल गए हैं। आपको स्वयं जो भी रैपर आप चिपकाओगे वो खुद उत्तर आपको लिखने होंगे, जिस प्रकार मैंने आपको समझाया है। ओके दोस्तों, आप लिख सकोगे। वेरी गुड। प्रश्न नंबर तीन, नीचे दिए गए कोष्ठक में से सही संकेत चुनकर लिखिए। दोस्तों, यहाँ आपको संकेत दिखाई दे रहे हैं। आप लोग रास्ते पर जाते हो या फिर कोई भी जगह जाते हो, जैसे अस्पताल जाते हो, पुस्तकालय में जाते हो, कहीं भी आप जाते हो, पाठशाला में जाते हो, तो आपको कोई ना कोई संकेत अवश्य मिलेगा। रास्ते पर जाते हो तो यातायात के संकेत भी आप लोगों को मिलेंगे। तो यहाँ पे ऐसे ही संकेत आपको दिए गए हैं। वो संकेत किसके हैं वो यहाँ कोष्ठक में से चुनकर आपको लिखने होंगे। ओके दोस्तों दोस्तों कोष्ठक में शब्द है रेलवे क्रॉसिंग आरक्षित, हॉस्पिटल, पैदल यात्री क्रॉसिंग, साइकिल क्रॉसिंग। दोस्तों यहाँ आपको दो चित्र दिखाई दे रहे हैं। पहला चित्र आपको किसका दिखाई दे रहा है? वहाँ प्लस की निशानी है और एक बेड रखा है और रेड कलर का बॉक्स है। तो ये किसका चिन्ह है? हॉस्पिटल का चिन्ह है। दूसरा है आपको जो दिखाई दे रहा है वो किसका दिखाई दे रहा है चिन्ह? तो नंबर दो है रेलवे क्रॉसिंग आरक्षित। तीसरा चित्र किसका है? तो पैदल यात्री क्रॉसिंग का है। चौथा चित्र किसका दिखाई दे रहा है? यहाँ साइकिल दिखाई दे रही है दोस्तों। तो आपको पता चल गया होगा कि ये किसका चिन्ह है, आप स्वयं लिखेंगे। तो दोस्तों आपको ये प्रश्न भी स्वयं लिखने होंगे। प्रश्न चार, ऊंची आवाज में पढ़िए और लिखिए। ऊंची आवाज में पढ़ना है और लिखना भी है। लक्ष्मण, उपेक्षित, क्षमा, अयोध्या, इच्छा, प्रजा, कर्तव्य, ध्यान, प्रभु, इन्हें।
दोस्तों, आप लोगों ने अभ्यास के प्रश्न की चर्चा की। हमने अभ्यास के सारे प्रश्न के उत्तर सुलझाने का प्रयत्न किया और आपको इस वीडियो में, इस अभ्यास में समझ आ गया होगा। नए वीडियो में स्वाध्याय के प्रश्नों की हम चर्चा करेंगे। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।